स्वायवीन में तनाच हिदा गिल्ली रेती है उसने पूरा अंदर से खतम कर दो एक छिड़काव में तो नश्ट होती नहीं अगर सरकार इस चीज की ओर कोई ध्यान नहीं देती है तो आने वाले साल में किसान स्वायवीन की खेती करना बंद कर देगा मध्य प्रदेश और महराश्ट रे दो ऐसे राज्य हैं जो देश भर के स्वायवीन उतबादन में सबसे ज़्यादा योगदान करते हैं लेकिन इन दोनों राज्यों में स्वायवीन के किसान भेंकर संकट से गुजर रहे हैं साल दर साल सोयवीन के घटे दामों ने किसानों को पहले ही तंकर रखा था और अब इल्ली नाम के कीडों ने सोयवीन की फसल बरबाद करनी शुरू कर दी है। चिंता यह है कि किसानों के पास इसका कोई हल भी नहीं है। स्वयवीन के फसल में लगे इन कीडों ने उत्पादन पर बुरी तरह से प्रभाव डाला है फसल में कीडों का खत्रा और फिर इन सबसे लड़ते भीड़ते जो भी उत्पादन हो उसे भी सही कीमत ना मिले तो स्वयवीन किसानों के साथ यही हो रहा है स्वयविन में इल्ली का इतना प्रकॉभ है यह जो हुआ है यह तना छिदग इल्ली रेती है उसने पूरा अंदर से खतम कर दिया है और एक बहार से रेती है पत्ते छिदग इल्ली मतलब इल्ली का कोई साभी केमिकल डालते हैं तो कोई कंट्रोल नहीं होता है और इल्ली की वजे से अब इस स्वैविन के पोदे पर सिर्फ चार फली है तो सोच लो क्या उत्पादन होगा उत्पादन तो नाममात्र का होगा के दो कुंटल बिगा की हो जाए तो बहुत प्रशना कशी ऑगर को कर आगे दिशिक दशना है जो दस साल परेले हमें वह मिल रहे हैं वह तो 1911 फृटव यह एथि इसलिए स्वयविन कुल मिला कि हमारे लिए घाटे का सोदा है अब तो इल्ली का प्रकोप बहुत मतलब एक चिड़काओं में तो नश्ट होती ही नहीं उसके बाद भी उसका प्रकोप बना ही रहता है तो सर वो दिक्कत आती है ना कि मतलब चिड़काओं के बाद भी उस हिसा कि हर साल पिला मुझा से स्वयविन का उत्पाद रही है और स्वयविन में लागत होते है घाटे का सवदा हो रहा है और मजदूरी भी महंगी है लेबर चार्ज महंगा है अब कि हर चीच मतलब मशीन ठ्रेशर एक बीगे का सॉयविन निकालने में एक गंटे का पंदरह सु बीगा लगता है दो बार डोले लगाते हैं दो अजार रुपे पूल मिला के हमारे स्वयविन की फसल आज घाटे का सोधा बनती जा रही है और किसान चाहता है गब स्वयविन न लगाए इससे अच्छा तो खेत खाली रखें तो अगली फसल के लिए चार्ज अच्छा हो जा अजार एक एक साल थे ब्याज लगा एक निसको रख रहे है तो फाइदा क्या है अवेदकें टेमबे परिशों मली तामारी ब्याज ती लाइला इन फूरो कर रिया तो सरकारण ने बहीं लीशों तरह लीशों चुमालीशों कुटीरिया दो दो साल गे तो यह दो साल की विल्कुल कारा वेरा कुछ भी नहीं है इसमें एक नंबर सोयबी ने जो पेंटालीशों चपवीश विक्री कंशे कंशेजार रुपय का बाद तो मिलना था ही ताई सबीन एक नंबर काटे अस होता है यह सराएगा तो कास्तकार सोयबीन बोहें ही नहीं कि अगया दूसरी पशल बोने लग जाएंगा तो ब्रिंट इन बोरिन पक्ति इसमें क्या मिल रहा है और कुछ मतलब यह खास बात नहीं रही है स्वाविन की क्यती में तो दस साल से जो किसान खेती कर रहा है उसमें अगर कुछ मिले तो ठीक है यहां तक हम बेशने मंडी तक आते हैं उसमें बिल्कुल कुछ भी नहीं मिल रहा है स्वाविन में कुछ भी नहीं अंदर देखें तो बिल्कुल भी कुछ नहीं और यह बाव लगता है और फिर मजदूरी के पैसे और यह खर्चा बहुत है इसमें इससे दूसरी फ़सल वह उसका भाव मिल जाए थोड़ा बहुत है वहाना स्वाविन की खोतिमत कुछ दंबी नहीं है कुछ किसान परेशान हो गया स्वाविन की खेती से दो और कुछ मतलब नहीं है इसके तो में किसान भी हो और पढ़ाई भी करता हूं को लेज वगारा मेरा चल बिराय यह फस्ट अगर सरकार इस चीज की ओर कोई ध्यान नहीं देती है तो आने वाले साल में किसान स्वाविन की खेती करना बंद कर देगा वैसे भी घाटे का सुधा हो चुकी है सरकार के कितने भी दावे हैं कि हम आय दोगनी करेंगे वो होना नहीं है कि जब तक कि आप इनका MSP लागू किसी के पास नहीं है कि अधा मतला पूच नहीं मिल रहा है फाइदा नहीं मिल रहा है उसकी लागत अगट अगर देखें तो उस लागत करेशा निकालत कुछ नहीं मिल रहा है हमको मिनिमाम छेजार रूप परती कांट कि यूटरल के बाव से तुस्वाविन होनी चाहिए कि हमार किसानों के दिमांड है. केंदर सरकार का कहना है कि 10 साल में सोयवीन की MSP में करीब 90% का इजाफा हुआ है लेकिन किसानों की बातें सरकार के इनाकड़ों से ठीक उलठ है महराष्टर में इनी समस्याओं को लेकर किसान नेता भी मुखर हो चुके है सोयवीन चा उत्पादंखर्च सातत्यान वहाड़तो है दुसरे बादूला सरकार सातत्यान शेतकरी विरोधी आयात निरहतीच धोरन गेता मद्यंतरीचा कालाच सोयवीन चे अनिर्वन्द आयात करने ताली आनि आत्ता सुधा मोठ्या प्रमाणा मदे खाद्यते लाचे आयात सरकार कडून केली जाते या सब्याचा दुष्परिना मनून सातत्यान शेतिमालाचे भाव विशेस्ता सोयवीन चे भाव कोसलताई सरकार ने ही बाव लक्षाद ग्यावी मुख्ये हंगा माचे सोयवीन बाजारा जेवा मोठ्या प्रमाणाथ येई हे भाव ट्याच्या प्रक्षा सुधा अधिक कोसलती ऐनि ते हवा मोठ्या प्रमाणाथ शेत करयान चा भुदरे हाल सरकार विलुद्द उस्रले श्वयार रहनार नै परिस्तिती निर्मान हो ने, शेतकर्याणना दिलासर मिलावा, या सची वेलिच हस्तक्रेप सरकारणे करावा, अशी मागनी किसान सबेचा वती नामी करतो आवो सरकार जान्यू पुर्वक सोयविन चा तेलाची आयात करते, पाम तेलाची आयात करते, जागतिक बाजारा मदे सोयविनला चांगले भाव आस्ताना, निर्यात बंदी गालते, स्टोक लिमिट गालते, आशा पद्दतिना, शेतकर्याणना उद्वस्त करन्याचा धोरन हे, के अंबिर्याने दखल नहीं गेतली, तर ये नार्या निवडनुकी मदे सरकारला शेतकर्याचा सोयविन उत्पादकाचा इंगा अधा कुले शेतकर्याचा अधा में स्वस्त बसनार नहीं, एंदर्शाषनाचा हमी बहाप एक्षाई, मार्कित मदे, एक हाजारते बाराशी रुपे कमी बहावाने, जोल पास 36-37 रुपे बहावाने, आज शेतकर्याचा सोयविन खरिदी केले जाता है, ये कंदरीत खर्च पाता शेतकर्याचा, शेतकर्याचा पदरुन, पास ते सहाद रुपे पदरुन गालाव लागता, त्या मुले शेतकरी वर्गा अरचनी ता एकर्त्रित स्वयविन ख भाव वाडेल या पेक्षी पोटी, स्वयविन खरिदी केले जाता है, शेतकरी आज खूब प्रमानाद में आरचनी ता है, या मुल, या महारास्टा में स्वयविन वीशी जागरुपता निर्मान करना, ये कालाची गरज आए, आनी महाविका स्वयविन स्वयविन उत्पादन में भारत पांचवे अस्थान पर है, भारत के इस अस्थान में मध्यप्रदेश और महारास्ट समेत देश भर की किसानों की जरूरी भूमी का है, सवाल ये है कि किसानों की यही इस्तिती रही, तो क्या भारत दुनिया भर की स्वयविन उत्पादन में अपने इस अस्थान को बरकरार रख सकेगा, जवाब है नहीं, क्रिशी छेतर से जुड़े हो जिम्मेदारों को किसानों की समस्या का हल ढोड़ना ही होगा, स्वयविन किसान भी यही उमीद कर रहे हैं